दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं कि how to Study Maths और इसकी एंग्जाइटी, जो चिंता आपके मन में है, उस चीज को कैसे दूर करें, वो आज के इस वीडियो में कंप्लीट पांच पॉइंट्स मैं आपको डिस्कस करूंगा। नंबर वन, फैक्ट्स, कि ऐसे क्या फैक्ट्स हैं जो अभी तक आप सोच रहे हैं, क्या उसके बायसेस हैं, क्या वो लॉजिकल है या उसका क्या डेटा है वो। सेकंड, जितने भी हमारे मैथमेटिशियंस हैं उनमें से कुछ ऐसे हैं जिनके बारे में आप समझ के शायद अपने आप से आप रिलेट कर पाएंगे। तीसरा, कौन से ऐसे फॉर्मूले हैं जिन्हें वाकई हर स्टेज में आपको दिक्कत होती है। एंड फोर्थ, की क्या वो प्रॉब्लम्स हैं। एंड फिफ्थ, इसके क्या सॉल्यूशंस हैं। तो आज के इस वीडियो में कंप्लीट मैं डिटेन करने वाला हूं। तो दोस्तों, शुरू से वीडियो को एंड तक देखिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने हैं तो नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लीजिए। मैं ऐसे ही वीडियो स्टडी से रिलेटेड और मोटिवेशनल आप सबके लिए करियर ग्रोथ के लिए मैं लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले एक फैक्ट है और डेटा है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं उसमें से 27% स्टूडेंट्स को मैथ एंग्जाइटी रहती है। उन्हें हमेशा अपने मैथ्स के लिए बहुत चिंता लगी रहती है कि कहीं वो फेल ना हो जाए, उन्हें समझ क्यों नहीं आ रहा। एक तो वो स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ते ही नहीं है, एक वो स्टूडेंट है जिन्हें चिंता होती है। तो चिंता वाले स्टूडेंट्स 27% है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका एक बेस्ट पार्ट पता है क्या है, कि आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ बहुत सारे स्टूडेंट्स और भी हैं। मतलब 100 में से बहुत से तो ऐसे हैं जो जिनका मैथ्स टच करने का मन ही नहीं करता। उसमें से बचे मान लीजिए 50 बच्चे, जिसमें से 27 लोगों के साथ हमेशा मैथ एंग्जाइटी का सिचुएशंस एनी टाइम रहता है। दोस्तों, मैं आपको एक फेमस साइंटिस्ट के बारे में थोड़ा सा बता दूं जिनका नाम है एल्बर्ट आइंस्टाइन। आप में से ज़्यादातर लोग उनको जानते होंगे। जब वो बचपन बहुत छोटे थे तो उनके टीचर ने उनके पॉकेट में एक पर्ची डाल दी थी कि बेटा अपनी मॉम को दे देना। और जब मॉम ने खोला और पढ़ा तो उस पर लिखा था कि आपका बेटा सही से बोल नहीं पाता है, सही से सुन नहीं पाता है, सही से समझ नहीं पाता है, इसको आप स्कूलिंग घर पे ही बैठ के पढ़ाइए। जब आइंस्टाइन ने अपनी मॉम से पूछा कि इसमें क्या लिखा है, उसने कहा बेटा तुम इतने इंटेलिजेंट हो कि वो स्कूल तुम्हारे लिए नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें पढ़ाऊंगी। और आज आपके सामने वो क्या है हम सब जानते हैं। उनकी एक फेमस कोट्स है कि imagination is more important than knowledge. दोस्तों, इमेजिनेशन बहुत आसान है। आज हम बैठ के पूरी दुनिया के बारे में सोच सकते हैं कि मैं इस दुनिया का एक दिन सबसे अमीर आदमी बनूंगा, लेकिन उसके लिए नॉलेज भी जरूरी है। नॉलेज आर लिमिटेड। तो एल्बर्ट आइंस्टाइन कहते हैं कि इमेजिनेशंस क्यों इंपॉर्टेंट है नॉलेज के कंपैरिजन में ज़्यादा, क्योंकि हम सोच सकते हैं। बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो सोचते भी नहीं हैं, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अपना आईक्यू लेवल कभी बढ़ाना ही नहीं चाहते। उनको लगता है कि जो है वो है। एटलीस्ट आप जो स्टूडेंट्स जो ये वीडियोस देख रहे हैं वो ये समझ तो पा रहे हैं कि मुझे अपना आईक्यू लेवल बढ़ाना है, मुझे मैथ्स की एंग्जाइटी खत्म करनी है, मुझे मैथ्स में एक्सपर्ट बनना है। इसीलिए उनकी एक फेमस लाइन है कि imagination is more important than knowledge. सोच हमेशा ज्ञान से बड़ी होनी होती है। ये चीज आप समझ लीजिए मेरे दोस्तों। नेक्स्ट बात करूंगा कि हमारा माइंड भी ना दो टाइप की मेमोरी की तरह वर्क करता है।
एक होती है लॉन्ग टर्म मेमोरीज और एक होती है short term memories. Short term memories को वर्किंग मेमोरी भी कहते हैं। जैसे अकाउंट्स में करंट लाइबिलिटी और करंट एसेट्स को वर्किंग कैपिटल कहते हैं कि ये ऐसा पैसा है जो हमेशा चलता रहता है बिजनेस में। तो this is called working memory, जिसे हम शॉर्ट टर्म मेमोरी कहते हैं। और मैथ्स की छोटे छोटे फॉर्मूले, छोटी छोटी चीज़ें जो आप पढ़ते हैं, तो आपकी इन्हीं चीज़ों में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है। इसको कैसे सॉल्व करना है आगे मैं बताऊंगा, बट ये प्रॉब्लम्स हैं। जब भी आप पढ़ने जाते हैं कई बार आपको चीज़ें इंस्टेंट समझ आ जाती है, लेकिन कुछ टाइम बाद फिर आप भूल जाते हैं उस चीज़ों को। और इससे सबसे बड़ी एक जो प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है वो है एकेडमिक एंग्जाइटी। देखिए, जिन बच्चों को ये होता है वो बिल्कुल नॉर्मल दिखते हैं, मतलब जब वो खेल रहे होते हैं बहुत फ्रेश होते हैं, अपने घर में होते हैं, बहुत रिलैक्स फील करते हैं, लेकिन जब वो पढ़ाई में आते हैं उनको टेंशन होने लगता है। पहले हम कहते थे पढ़ाई से भागना चाहता है बच्चा, अरे पढ़ना नहीं चाहता, बट एक्चुअली these called एक प्रॉब्लम है जिसे एकेडमिक एंग्जाइटी कहते हैं। इसमें बच्चों को हमेशा ये फील होता है कि इनसिक्योरिटी रहती है कि मैं फेल ना हो जाऊँ, सेल्फ डाउट जो कर रहे हैं पता नहीं सही है कि नहीं है, स्ट्रेस, ये चीज़ें हमेशा बनी रहती हैं। और आपके साथ अगर ऐसा हो तो कमेंट में मुझे यस जरूर लिखिए कि ये प्रॉब्लम्स क्या वाकई आप भी फील कर पा रहे हैं। क्योंकि जब भी आप you know पढ़ते हैं और आपके सामने कुछ फेमस फॉर्मूले जो आपको हमेशा, चाहे वो आप एकेडमिक के स्टूडेंट्स हो या कॉम्पिटिटिव के स्टूडेंट्स हो, आपके सामने हर बार पाइथागोरम थ्योरम्स या जाता है, complex number, algorithm, calculus, law of gravity, law of theorems, जो आप सारे थ्योरम्स पढ़ते हैं, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स करती हैं। जब आप ट्रिगो पढ़ने जाते हैं इन चीज़ों में तो ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स, इनके फॉर्मूलेज बार बार रटना और ये चीज़ें। लेकिन कुछ तरीके हैं जिनके थ्रू आप इन चीज़ों को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। नंबर वन है ब्रीथिंग टेक्निक। देखिए, जब भी आप सो के उठें, वैसे तो अगर आप सुबह की फ्रेश वातावरण में जब सूरज उगता है और उस समय जब दुनिया इतनी चहल पहल नहीं होती, उस टाइम अगर आप ये ब्रीथिंग टेक्निक करेंगे और साथ में ओम का उच्चारण, मतलब मैंने यूट्यूब पे एक वीडियोस थी जिसमें 108 बार ओम ओम ले रहा था, मैंने उसको हेडफोन्स में लगाया और तकरीबन जब मैंने इस पे अपने आप के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया, मैं सच कहता हूँ बहुत सारी चीज़ें बदली। नंबर वन, पहला ये कि हमें लगता है कि हमारे आसपास चारों ओर बहुत ज़्यादा हलचल है, बहुत भाग दौड़ है, लेकिन जब मैंने उस ओम का उच्चारण किया तब मुझे लगा कि एक्चुअली बाहर नहीं है, वो सारी चीज़ें हमारे अंदर हैं। और जब मैंने आंख खोली तो मुझे लगा कि अरे बाहर तो कुछ अलग सा दिख रहा है, हर चीज़ें डिफरेंट है। तो ओम एक ऐसा उच्चारण है जो आपके अंदर, जब भी आप एक नॉर्मल अभी खुद ही प्रैक्टिस करिए कि जब आप ओम बोलते हैं तो क्या फील आता है। जब आप ओम बोलते हैं तो आप बाहर से कुछ चीज़ अंदर नहीं लेते, आप अंदर से बाहर करते हैं। जैसे मैं देखिए, ओम ओम। जब आप ओम का उच्चारण करते हैं तब आप अपनी सांसों को बाहर की तरफ छोड़ते हैं हमेशा। जब मैं ये वीडियो बना भी रहा हूँ तो मेरी वेव्स जो हैं वो हमेशा डाउनफॉल हो रही हैं। It's means कि मैं अपने इनर चीज़ों के अंदर, मेरे अंदर जितनी भी चीज़ें हैं मैं उसको खाली कर रहा हूँ। अपनी एंग्जाइटी, अपना स्ट्रेस, अपना लो कॉन्फिडेंस, और सबसे मेन चीज़ वो है आपका कंसंट्रेशन। जब आप इस वर्ड का उच्चारण करते हैं तब आप कंसंट्रेशन को बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं किसी एक चीज़ पे।
और यही चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, हम स्टूडेंट्स में कॉन्सेंट्रेशंस का कमी बहुत ज़्यादा हमें प्रॉब्लम क्रिएट करता है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा इधर उधर बहुत सी चीज़ों पे हैं। और ये ओम एक ऐसा वर्ड है कि जब आप इसको लेते हैं तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं यूज़फुल होती हैं। मुझे ट्राई एंड टेस्टेड करके मुझे इस वीडियो में कमेंट ज़रूर करिएगा, और जिन्होंने किया है वो कमेंट ज़रूर करें कि वाकई आपको क्या इनसे बेनिफिट मिला है या नहीं। और नेक्स्ट जो है वो है हमारा ब्रेन। हमारा ब्रेन जो है वो है बहुत फ्लेक्सिबल होता है। हम जिस चीज़ को इसको स्ट्रक्चर, जिस ढांचे में इसको हम डालेंगे वैसा बन जाएगा। अब यहाँ पे हमें मेन चीज़ क्या करनी है, इसे कहते हैं ग्रोथ माइंडसेट। ग्रोथ माइंडसेट एक साइकोलॉजिकल टर्म है जो आपके माइंड को ट्रेन करता है। जैसे कि जब आप कोई चीज़ पढ़ते हैं, शायद आपको याद ना हो रहा हो, उसको आप एज अ गेम में ले लीजिए। आप उसे एक गेम की तरह यूज़ कर सकते हैं। घर में प्ले जितने भी फॉर्मूले हैं उसको एक अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ उसको खेल खेल में सीख सकते हैं। क्योंकि जितना ज़्यादा जिस चीज़ों में हम ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, हम उनसे बहुत ज़्यादा चीज़ें सीखते हैं। तो आप इसको उस टर्म में सीख सकते हैं। और नेक्स्ट जो कि एक सबसे बड़ा मिथ है वो मैं तोड़ना चाहता हूँ कि नॉर्मली एक वर्ड मैंने सुना कई लोगों से कि भाई बॉयज़ जो हैं वो ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं मैथ्स में रादर देन गर्ल। ये एक मिथ है, ऐसा कोई भी साइकोलॉजिकल प्रूफ नहीं है, ना कोई ऐसी चीज़ें हैं कि भाई बॉयज़ जो है वो मैथ्स में ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, गर्ल्स जो हैं वो एचआर और रिटर्न और इन सारी चीज़ों में इंटेलिजेंट होती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। We both are equal. अब आप में से बहुत से बच्चे सोच रहे होंगे सर आप तो हमें डांट रहे हो। एक्चुअली मैं आपको नहीं डांट रहा, मैं उन गर्ल्स को डांट रहा हूँ जो एक्सक्यूज़ देते हैं कि यार गर्ल्स से ना मैथ्स नहीं होता। क्यों नहीं होता? मैंने बहुत से बच्चे पढ़ाए हैं लास्ट ट्वेल्व ईयर्स में, इलेवन ट्वेल्थ के बहुत से बच्चे पढ़ाए हैं। मेरे पास खुद ट्वेल्थ क्लास तक मैथ रही है। मैंने इन्वर्स ट्रिको, मैंने इंटीग्रेशन, डेरिवेशंस, थ्री डी वेक्टर सब कुछ किया है अपने टाइम पे, मुझे सब पता है। और इनफैक्ट अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैंने तो 80% गर्ल्स ही पढ़ाए हैं अब तक, बिकॉज मैं होम ट्यूशन ज़्यादा पढ़ाता था, तो मुझे तो पता है कि गर्ल्स ज़्यादा इंटेलिजेंट होती हैं। But this is not a fact. कोई भी किसी भी चीज़ से आगे बढ़ सकता है अगर आपने इन सारे प्रिंसिपल्स को फॉलो किया तो। नेक्स्ट है कि जो, जो आपका फ़ोन है, इस फ़ोन में जो आपका वॉलपेपर है, एवरी डे आप अपने पेन से प्लेन पेपर पे कुछ फॉर्मूले रिटर्न डाउन करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और वहाँ पे लगा लीजिए। कई बार हम जो जिस चीज़ को हम ज़्यादा बार बार देखते हैं वहाँ पे जो साउंड रहता है उस चीज़ को हमारा माइंड ऑब्जर्व कर लेता है। तो इसीलिए आप अपने फ़ोन्स पे लगा सकते हैं। साथ में जिस बेडरूम में आप सोते हैं उसके सामने वाले वॉल पे अपने फॉर्मूले की लिस्ट लगा सकते हैं। जब भी आप सुबह सोते उठते उसको देखें और कर लें। कई बार क्या होता है कि हम एक ही लिस्ट एक एक महीने तक चिपकाए पड़े, हमें खुद नहीं पता कि हाँ लिस्ट लगी है। Every day, every alternate day वो लिस्ट चेंज होनी चाहिए। आज इस फॉर्मूले की, नेक्स्ट नेक्स्ट डे किसी और फॉर्मूले की, जिससे हमारा माइंड सर्कुलेट रहे और सारे फॉर्मूले हमारे माइंड में रहे। क्योंकि फॉर्मूले रटने से कभी फॉर्मूले याद नहीं होते, फॉर्मूले को बार बार एप्लीकेबल करना होता है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जब भी आप मैथ्स करने बैठते हैं कुछ सीखने के बाद, तो हर एक क्वेश्चन के बाद उसका टेस्टिंग मत करिए, रेदर देन कि आप एक कंप्लीट आठ दस क्वेश्चन कंप्लीट करिए अपने लॉजिक्स के साथ, क्योंकि जितना ज़्यादा आप एक्सप्लेनेशन कर पाएंगे मैथ में उतनी ज़्यादा आप स्ट्रांग बन पाएंगे।
और दोस्तों लास्ट में एक लाइन जरूर कहना चाहूँगा कि आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट सोचते हैं कि यार बहुत टाइम हो गया, शायद अब होगा या नहीं होगा। तो मैं आपको एक लाइन कहना चाहूँगा कि you don't have to be great to start, but you have to start to be a great. आपको किसी चीज़ की शुरुआत करने के लिए महान बनने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जब आप किसी चीज़ की शुरुआत करेंगे तो आप महान बन जाएंगे। मेरे दोस्तों, कहीं ना कहीं ये लाइन वैसी है कि जब तुम सो रहे हो तो उस टाइम कोई ना कोई पढ़ रहा होगा, और जिस दिन वो तुमसे मिलेगा वो जीत जाएगा। दोस्तों इस चीज़ का ध्यान रखिए एंड I am sure कि आप में वो सारी कैपेबिलिटीज़ हैं, आप सब चीज़ कर सकते हैं जो बाकी सारे स्टूडेंट्स कर सकते हैं। अपना एक टाइम टेबल बनाइए बेस्ट, उसके अकॉर्डिंग अपनी स्टडी को पैटर्न दीजिए। कभी कुछ नया सीखने का मन हो वो जाके सीख लीजिए, लेकिन हर दिन अपने पढ़ाई के लिए एक समय फिक्स करिए और इतना टाइम एवरी डे उसको डिवोट करिए। नहीं तो एक टाइम ऐसा आएगा जब आपका अपना इनर पीस आपसे सवाल पूछेगा। कहते हैं this is called inner engineering. Inner engineering एक वो स्ट्रक्चर है जो हर एक को हर एज ग्रुप में बनाना होता है। कई बार आप अपने सही टाइम पे इस चीज़ को नहीं बनाते, 40-45 की उम्र में अपने आप ये बन जाती है, अपने आप समझदारी आ जाती है। बहुत से लोगों में, बहुत से लोग समझदार हो जाते हैं, पैसे बचाना शुरू कर देते हैं, ज़्यादा पैसे कमाना शुरू कर देते हैं। उस टाइम सोचते हैं कि काश सही टाइम पे सही चीज़ पढ़ लेता तो आज कुछ और होता। ये सब ज्ञान आपके अंदर एक ना एक दिन आ जाएगा, लेकिन इसका सही समय पे आना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ उन सभी स्टूडेंट्स को शेयर करिए जिन्हें वाकई इस चीज़ की प्रॉब्लम है। मेरा रिक्वेस्ट है आपसे कि नीचे शेयर का बटन है, कम से कम 3 से 4 स्टूडेंट्स को ये वीडियो जरूर शेयर करिए जिन्हें वाकई इस चीज़ की ज़रूरत है। और साथ में आप नए हैं और आप चाहते हैं किस टाइप की वीडियो चाहते हैं, कमेंट में मुझे लिखिए, वो सारी वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए हमेशा ऐसी वीडियोज़ बनाता रहूँगा। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे Mahatmaji Technical के Instagram अकाउंट पे भी फॉलो कर सकते हैं और मुझे डीएम कर सकते हैं। कोई आपका ऑनलाइन रिलेटेड या कुछ आप स्टार्टअप करना चाहते हैं बिजनेस से रिलेटेड, तो मुझे आप ज्वाइन कर सकते हैं वहाँ भी। बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।